नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज की इस एपिसोड में हमारा ये डिस्कशन है, क्या कल के लिए पुट यानी पीई खरीद लें, क्या पीई कल जैकपॉट बनते दिखेगा या कल के लिए भी सीई के ट्रेड ही लेने चाहिए। ये वीडियो काफी थोड़ा इन डेप्थ होने वाला है, जहां हमारे व्यूज के साथ साथ आप लर्निंग को भी ले पाएंगे। तो जो भी आपको लगता है कि ऑप्शन के कल के ट्रेड को ले रहे हैं उन तक ये वीडियो जरूर शेयर करेंगे और उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो पे 300 प्लस लाइक्स आते दिखेंगे। तो आज हमने देखा कि Nifty 700 और bank Nifty 1800 पॉइंट्स की तेजी दिखाई और ये तेजी exit poll के कारण रहा, जहां exit poll ने बीजेपी को पूर्ण बहुमत दिखा दिया है। अब कल पुट ले या call, as a retail trader हमको लगता है कि आज 800 पॉइंट बढ़ा है तो कल पुट ले लेते हैं और हम पुट ले लेते हैं। हमको ऐसा दूसरे रिटेल ट्रेडर के व्यूज में ये लगता है कि आज भी बाजार बढ़ा है, कल भी बढ़ेगा, तो कॉल ले लेते हैं। तो कॉल और पुट दोनों के ही जो व्यूअर्स हैं, जो ट्रेडर हैं, उनके अपने अपने व्यूज होते हैं और कहते हैं कि everyone has two eyes but different views. आंख सबके पास दो ही हैं लेकिन नजरिया अलग होता है। कौन सही या गलत होगा वो कल के पोजीशन कटने के बाद पता चलेगा। तो थोड़ा मैं आपके साथ एनालिसिस शेयर करूंगा और आपको इस को समझने में थोड़ी आसानी करवाऊंगा कि आपको कॉल लेके जाने चाहिए कि पुट। सबसे पहले यहां देखेंगे तो आज जो है bank Nifty, bank Nifty की जो आज तेजी रही यहां पे देखेंगे 1800 पॉइंट और जो Nifty की तेजी रही वो 700 पॉइंट। कल तक Banknifty जो है 49,000 पे ट्रेड कर रहा था, आज एक बड़ा गैप अप हुआ और यहाँ Nifty में भी एक बड़ा गैप अप हुआ और क्लोजिंग भी अपर साइड के तरफ ही दिख रहा है। अगर इसको मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर भी दिखाऊं तो Nifty की जो क्लोजिंग रही है, यहाँ देखेंगे जो Nifty की जो क्लोजिंग रही है वो पॉजिटिव के तरफ ही दिख रहा है। यहाँ देखेंगे Nifty की क्लोजिंग जो अर्ली मॉर्निंग में बाजार ओपन हुआ, यहाँ देखेंगे बाजार ओपनिंग हुई और उसके बाद अपर साइड की ही क्लोजिंग दिख रही है। और अगर Banknifty के व्यूज को देखें तो Banknifty में भी जो क्लोजिंग अगर मैं आपको दिखाऊं तो Banknifty की क्लोजिंग भी देखेंगे तो थोड़ा बहुत जो ट्रेंड है वो नीचे के प्राइस से ऊपर के तरफ तो दिखा, लेकिन इस समय एक लोअर लो लोअर हाई का ट्रेंड बना रहा है। तो सबसे पहले डाटा को समझेंगे। यहां मैं ऑप्शन चेन को ओपन कर लिया, ये Nifty का ऑप्शन चेन है। Nifty इस समय 23,200 पे ट्रेड कर रहा है। कितने पे ट्रेड कर रहा है? 23,200 पे। अब मैं अगर आपको 2300, 23,200 के अगर आप लेवल्स को देखें तो यहां आप क्या पाएंगे, ये जो लेवल है 23,200, इसका प्रीमियम कॉल का 337 और पुट का 286, यानी अगर दोनों ही लेवल्स को कॉल और पुट के प्रीमियम को मिलाएं तो ये लगभग 600 पॉइंट्स होते हैं। यानी आप ये समझिए कल के लिए जो Nifty का ट्रेड है, कल के लिए जो Nifty का ट्रेड है nifty 50 के ट्रेड हैं, वहाँ इस समय जहाँ पे बाजार ट्रेड कर रहा है यहाँ से भी 600 पॉइंट, इस समय जहाँ ट्रेड कर रहा है Nifty यहाँ से भी 600 points which is near around 20, लगभग लगभग 23,900 तक के लेवल्स दिख सकते हैं ऊपर के साइड। और नीचे के साइड अगर सेम सिनेरियो को लें 600 पॉइंट तो लगभग 22,700, यहाँ देखेंगे तो लगभग लगभग 22,700 का पॉइंट्स दिख सकता है। अब मैं ये कहूँगा डाटा ये कह रहा है कि कल कॉल के ट्रेड दिखेंगे, क्योंकि कॉल का प्रीमियम जो है 23,200 का ज्यादा है पुट के कंपैरेटिवली, और बायर्स की दिलचस्पी कॉल के तरफ दिख रहा है जहाँ लोग हायर प्रीमियम दे रहे हैं, तो हायर प्रोबेबिलिटी है कि इस तरफ का ट्रेड दिखेगा और लोअर प्रोबेबिलिटी है कि डाउन के ट्रेड दिखेंगे। अगर मैं आपको यहाँ 2400 के कॉल को देखें, अगर मैं 2400 के कॉल को देखूँ तो 97 पे दिख रहा है, और अगर 22,700 के पुट को देखें तो ये लगभग 120 पे दिख रहा है। तो मैं चाहूँगा कि ट्रेड को आप कल के लिए ले ही नहीं, लेकिन फिर भी अगर आपका मन है तो as per technical trend positive दिख रहा है, डाटा भी पॉजिटिव दिख रहा है। दो प्रकार के ट्रेडर होते हैं, एक ट्रेंड फॉलोअर होते हैं और दूसरा रिवर्स फॉलोअर होते हैं। तो अगर आपको लगता है कि यहाँ से बाजार कल थोड़ा बहुत करेक्ट हो सकता है, क्योंकि अच्छी न्यूज के बाद भी स्टॉक या बाजार गिरते हैं और बुरे न्यूज के बाद भी स्टॉक ऊपर जाते हैं, तो मैं चाहूँगा कि नीचे के तरफ अगर आप देखें तो 22,200 के आसपास का जो पुट है वो इस समय 75 ट्रेड कर रहा है, ये 52 के आसपास हमने सजेस्ट करें तो 22,000 के आसपास के आप पुट को चाहें तो रडार पे रख सकते हैं। और अगर bank Nifty के तरफ देखें कि bank Nifty के कल के टेक्निकल व्यूज क्या दिख रहे हैं, आ, bank Nifty bank Nifty इस समय देखेंगे तो 50,900 पे ट्रेड कर रहा है, ये है 50,900, इधर 650 और इधर 750, विच इज 1400 पॉइंट। यानी bank Nifty यहाँ से भी, bank Nifty यहाँ से भी 1400 पॉइंट्स के अपसाइड आपको दिख सकता है। यहाँ से भी देखेंगे तो लगभग लगभग आप मान करके चलिए कि 1400 पॉइंट, मतलब ये समझिए कि 52,500 तक का लेवल ऊपर के साइड दिख सकता है और नीचे के साइड को अगर आप देखें तो लगभग लगभग 49,400 जैसा लेवल दिख सकता है। अब क्लोजिंग तो काफी पॉजिटिव दिख रही है, मैक्सिमम लोग कॉल लेकर के ही जाएंगे, तो थोड़ा बहुत आपको लगता है कि आपको रिवर्स खेलना है तो पुट के ट्रेड को लेकर के रह सकते हैं, लेकिन ये गलती नहीं करें कि कॉल और पुट दोनों ही ले लें। डायरेक्शन फिक्स करें, लिमिटेड लॉस के साथ जाएं, कॉल और पुट जहां आपको फेवरेबल लग रहे हैं वहां आप ट्रेड करेंगे। डाटा सेंटीमेंट सभी पॉजिटिव दिख रहे हैं, अगर डाटा सेंटीमेंट को फॉलो करेंगे तो कॉल को फॉलो करें। अगर आपको रिवर्स खेलना है कि मैक्सिमम टाइम तो नहीं, कभी-कभी रिवर्स भी होता है कि मैक्सिमम लोग अगर उधर ही गए हैं, अगर मुझे उल्टा खेलना है थोड़े रिस्क के साथ, तो आप इसको रिवर्स साइकोलॉजी ट्रेड कहते हैं, तो आप पुट के तरफ जा सकते हैं। ओवरऑल लेकिन ट्रेंड और डाटा कल के लिए पॉजिटिव ही दिख रहा है। तो I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा, रेंज को आप समझ पाए। मैक्सिमम रेंज 52,500 का दिख रहा है पुट में, और मिनिमम लोअर साइड देखेंगे तो 49,000 के आसपास का, 49,400 के आसपास का लेवल दिख रहा है। प्रोबेबिलिटी डाटा के अनुरूप कॉल के दिख रहे हैं, लेकिन रिवर्स साइकोलॉजी के ट्रेंड को आप फॉलो करें तो पुट के भी दिख सकते हैं। तो I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video. मैं काफी स्मॉल क्वांटिटी पुट को लेकर के जा रहा हूं और ये वही क्वांटिटी है जो आज हमने कॉल में प्रॉफिट लिया, ओवरनाइट हमने कॉल को होल्ड कर रखा था। तो I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video. और अगर आप छोटे कैपिटल स्मॉल ट्रेडर हैं तो प्लीज कॉल या पुट दोनों को इग्नोर करें। लाइव मार्केट में ट्रेड आइडेंटिफाई करने के बाद ही ट्रेड करें, ओवरनाइट ट्रेड करने से बचेंगे। Thank you.